Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बड़ा परिवर्तन दोस्तों किया है। आंगनबाड़ी केंद्रों पे जो आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री या सहायिकाएँ दोस्तों कार्य करती हैं, अब उनकी नियुक्ति के लिए दोस्तों जो सेवा शर्तें हैं, जो नियम हैं, वो बदल दिए गए हैं। अब इन्हीं नए नियमों के तहत जल्द ही उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री व सहायिकाओं की दोस्तों नियुक्ति होनी है। आप इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल जान सकते हैं कि नए नियमों के तहत वे कौन सी खास बातें हैं जिन्हें आप ध्यान रखेंगे तो दोस्तों आप इस पद पे बिल्कुल फॉर्म आवेदन कर सकते हैं। आने वाले समय में बहुत ही जल्द ऑनलाइन आवेदन दोस्तों आमंत्रित होंगे, लेकिन शैक्षिक अर्हता क्या होगी, टर्म्स एंड कंडीशन क्या होगी, पूरा का पूरा दोस्तों जो नियम है हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों बताने जा रहे हैं। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं कि बदला नियम आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों व सहायिका की नए नियमों के तहत होनी है दोस्तों भर्ती। दोस्तों आपके सामने पत्र है और ये पत्र एस राधा चौहान जी द्वारा जारी हुआ है। आप अपर मुख्य सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में, सेवा में समस्त जिला अधिकारी उत्तर प्रदेश को ये पत्र प्रेषित हो रहा है। निदेशक बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ, दिनांक 29 जनवरी 2021 को पत्र जारी हो रहा है। विषय है समन्वित बाल विकास परियोजना कार्यक्रम के अंतर्गत आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की मानदेय पर नियुक्ति हेतु चयन प्रक्रिया का पुनर्निर्धारण। जी हाँ दोस्तों, जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसको पुनः निर्धारित किया गया है। महोदय महोदया, समन्वित बाल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की मानदेय पर संविदा आधारित नियुक्ति के संबंध में पूर्व में निर्गत समस्त शासनादेशों को अवक्रमित करते हुए एतद् द्वारा सम्यक विचारोपरांत चयन प्रक्रिया निम्नवत प्रख्यापित की जाती है। शैक्षिक अर्हता दोस्तों क्या होगी? नए नियमों के तहत आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों व मिनी केंद्रों की कार्यकर्त्रियों हेतु शैक्षिक योग्यता न्यूनतम हाई स्कूल उत्तीर्ण तथा सहायिकाओं हेतु शैक्षिक योग्यता न्यूनतम कक्षा पाँच उत्तीर्ण होगी। आयु सीमा आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं के पद के लिए न्यूनतम आयु सीमा इक्कीस वर्ष तथा अधिकतम आयु सीमा 45 वर्ष होगी।
आंगनबाड़ी सहायिका से आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री के पद पर चयन हेतु अधिकतम आयु सीमा पचास वर्ष होगी। जी हाँ दोस्तों, कहीं कहीं पे आंगनबाड़ी सहायिकाएँ वर्क कर रही हैं। अब अगर वो आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री पद पे आवेदन करना चाहती हैं तो उन्हें पचास वर्ष तक दोस्तों आवेदन करने का मौका मिलेगा। आयु के संबंध में आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्त्रियों के लिए हाई स्कूल प्रमाण पत्र एवं सहायिकाओं के लिए कक्षा पाँच जैसी, कक्षा पाँच जैसी भी स्थिति हो का स्कूल से जारी प्रमाण पत्र मान्य होगा। बासठ वर्ष की आयु प्राप्त होने के उपरांत उनका मानदेय व सेवाएँ स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों ये बात है। आगे चलते हैं, चयन हेतु पात्रता अर्हता। सर्वप्रथम अपेक्षित अर्हता रखने वाली ग्रामीण क्षेत्रों में उसी ग्राम सभा तथा शहरी क्षेत्र में उसी वार्ड में स्थित केंद्र की सहायिका जिसकी न्यूनतम अर्हकारी सेवा पाँच साल की पूरी हो चुकी हो तथा हाई स्कूल उत्तीर्ण हो एवं उसकी आयु पचास वर्ष से अधिक ना हो। सहायिका से कार्यकर्त्री के पद पर चयन में यह ध्यान रखा जाए कि किसी भी दशा में आरक्षण प्रभावित न हो अथवा प्रचलित विद्यमान आरक्षण प्रक्रिया का उल्लंघन किसी भी दशा में न किया जाए। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं की नियुक्ति चयन गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार के सदस्यों को प्रथम वरीयता देते हुए किया जाएगा। इस हेतु सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत आय प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। गरीबी रेखा हेतु आयु का निर्धारण समाज कल्याण विभाग के शासनादेश के द्वारा दोस्तों होना है। समाज कल्याण विभाग के शासनादेश दिनांक 14 सितंबर 2015 में आयु सीमा हेतु कट ऑफ निर्धारित करते हुए आय सीमा, सॉरी आयु नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में रुपया छियालीस हजार अस्सी और शहरी क्षेत्र में छप्पन हजार चार सौ साठ प्रति परिवार वार्षिक आय निर्धारित किया गया है। सहायिका के उपलब्ध न होने की दशा में उसी ग्राम सभा वार्ड शहरी क्षेत्रों में की निवासी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली विधवा महिला विधवा महिला उपलब्ध न होने की दशा में उसी ग्राम सभा वार्ड शहरी क्षेत्रों में की निवासी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली तलाकशुदा परित्यक्ता महिला को वरीयता दी जाएगी। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं व मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के लिए यह अनिवार्य होगा कि ग्रामीण क्षेत्रों में वह उसी ग्राम सभा एवं शहरी क्षेत्रों में उसी वार्ड की निवासी हो। ये बड़ी बात है कि अगर ग्रामीण क्षेत्र में है तो आप उसी ग्राम सभा के निवासी हों, यानी ग्राम क्षेत्र से अगर फॉर्म आते हैं तो आप उसी ग्राम सभा के निवासी हों, और शहरी क्षेत्र से अगर फॉर्म आमंत्रित होते हैं तो शहरी क्षेत्रों में आप उसी वार्ड के निवासी हों। निवास एवं आय के संबंध में उप जिलाधिकारी या तहसीलदार के स्तर से निर्गत प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। अब प्रमाण पत्र दोस्तों निवास संबंधी एसडीएम का या तहसीलदार के लेवल पे जो भी सर्टिफिकेट जारी होगा वही मान्य होगा। विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता महिला के संबंध में नियमानुसार सक्षम स्तर से निर्गत प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिला के उपलब्ध न होने की दशा में गरीबी रेखा के ऊपर जीवन यापन करने वाली महिलाओं के चयन किए जाने पर विचार किया जाएगा। यदि ग्राम सभा में उपरोक्त किसी भी श्रेणी में पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होता तो संबंधित न्याय पंचायत में से उपरोक्तानुसार श्रेणीवार चयन किया जा सकता है। आवेदन पत्रों की प्राप्ति। आवेदन पत्रों की प्राप्ति तथा चयन की प्रक्रिया संबंधित जनपद के जिलाधिकारी द्वारा पूर्णतः संपादित कराई जाएगी। निदेशक बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश द्वारा एनआईसी से केंद्रीकृत प्रारूप विकसित कराकर जनपद की एनआईसी को उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे समरूपता बनी रहे एवं अभ्यर्थियों को आवेदन भरने में सुगमता हो। विज्ञापन प्रकाशित होने के उपरांत चयन प्रक्रिया 45 दिवस में पूरी कर ली जाएगी। चयन समिति का गठन। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की भर्ती हेतु चयन के लिए शहरी या ग्रामीण क्षेत्रों हेतु चयन समिति का गठन दोस्तों किया गया है, जो कि निम्नवत है। जिलाधिकारी द्वारा नामित मुख्य विकास अधिकारी या अपर जिला अधिकारी स्तर का वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी अध्यक्ष होगा। जनपद का जिला कार्यक्रम अधिकारी सदस्य सचिव की भूमिका में रहेंगे। जनपद स्तरीय अनुसूचित जाति जनजाति का अच्छी ख्याति प्राप्त जिला स्तरीय अधिकारी सदस्य होगा। जनपद स्तरीय अन्य पिछड़ी जाति का अच्छी ख्याति प्राप्त अधिकारी जिला स्तरीय सदस्य होगा। जनपद में तैनात समूह का अथवा खा की महिला अधिकारी इसमें सदस्य होंगी। संबंधित परियोजना का बाल विकास परियोजना अधिकारी सदस्य होंगे, प्रस्तुतकर्ता होंगे। कोरम चयन समिति की बैठक में किन्हीं चार सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य होगी, जिसमें जिला कार्यक्रम अधिकारी अनिवार्य रूप से उपस्थित रहेंगे, किंतु उसमें अनुसूचित जाति, जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग का प्रतिनिधित्व अनिवार्य होगा। जो सदस्य अनुपस्थित होगा उसका विवरण अंकित किया जाएगा। मेरिट सूची तैयार किए जाने की प्रक्रिया।
एक ही श्रेणी में एक से अधिक पात्र अभ्यर्थियों के उपलब्ध होने की दशा में सभी अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। इसमें हाई स्कूल, इंटरमीडिएट एवं ग्रेजुएशन के अंकों पर विचार किया जाएगा, जिसके अंतर्गत अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त अंक प्रतिशत को 10 से विभाजित करने पर जो उत्तर प्राप्त होगा वही उसका अंक माना जाएगा। अर्थात यदि किसी अभ्यर्थी को हाई स्कूल परीक्षा में 45 प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं तो उसे 45 divided by ten is equal to four point five अंक प्राप्त होंगे। उसी प्रकार यदि किसी अभ्यर्थी को उनसठ प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं तो उसे 59 डिवाइडेड बाई टेन 5.9 अंक प्राप्त होंगे। इसी प्रकार ग्रेडिंग एवं सीजीपीए पद्धति में प्राप्त अंक भी आगणित किए जाएंगे। इंटरमीडिएट एवं स्नातक के प्राप्त अंक प्रतिशत के आधार पर भी इसी प्रकार अंक प्रदान किए जाएंगे। इससे अधिक शैक्षिक योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी को कोई अतिरिक्त अंक नहीं दिए जाएंगे। समस्त परीक्षाओं के अंक जोड़ने के पश्चात मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। यदि एक से अधिक अभ्यर्थी समान अंक प्राप्त करते हैं तो वरीयता अधिक आयु वाले अभ्यर्थी को दी जाएगी। यदि एक से अधिक अभ्यर्थी के अंक व आयु भी समान हो तो अधिक शैक्षिक योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी। आरक्षण। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों व मिनी आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्त्रियों सहायिकाओं की नियुक्ति में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ी जाति, विकलांग एवं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों तथा आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों हेतु समय समय पर शासन द्वारा जारी आरक्षण से संबंधित शासनादेशों का अनुपालन किया जाएगा। जिन आंगनबाड़ी केंद्रों की कार्यकर्त्रियों, मिनी आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं के चयन के संबंध में पूर्व में कई बार चयन की कार्रवाई की जा चुकी है, लेकिन आरक्षित वर्गों की पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण चयन की कार्रवाई पूर्ण नहीं हो सकी है। उनमें से अनुसूचित जाति, पिछड़ी जाति के आरक्षित पद हेतु अधिकतम दो बार विज्ञप्ति प्रकाशित कराई जाएगी और यदि आरक्षित वर्ग के संबंधित पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होते हैं तो संबंधित ग्राम सभा या न्याय पंचायत क्षेत्र से पुनः आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाएंगे। इसके बाद भी यदि पात्र अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो पूरी परियोजना में आरक्षण की स्थिति का पुनः आकलन कर लिया जाए और इस केंद्र को अनारक्षित करते हुए आवश्यकता हो तो किसी अन्य रिक्त केंद्र को आरक्षण की श्रेणी में ले लिया जाए जिसमें आरक्षित वर्ग की अभ्यर्थी उपलब्ध हों। यदि परियोजना स्तर पर उपरोक्त कार्रवाई किए जाने के उपरांत भी आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो जनपद स्तर पर जिला कार्यक्रम अधिकारी के द्वारा आरक्षण का आकलन कर लिया जाए और एक परियोजना में अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण उसकी प्रतिपूर्ति दूसरी परियोजना में रिक्त पदों पर आरक्षण करते हुए पूर्ण कर ली जाए। इन दोनों स्थितियों में जिलाधिकारी का अनुमोदन आवश्यक एवं अनिवार्य होगा। नियुक्ति। चयन समिति द्वारा संस्तुत की गई चयन सूची पर जिलाधिकारी द्वारा अनुमोदन प्रदान किया जाएगा। जिलाधिकारी के अनुमोदनोपरांत नियुक्ति की कार्यवाही संपन्न की जाएगी। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं के नियुक्ति प्राधिकारी जिला कार्यक्रम अधिकारी होंगे। तैनाती आदेश में स्वीकृत केंद्र के मूल स्थान, मूल स्थल का भी उल्लेख होना अनिवार्य होगा। अर्थात एक ग्राम सभा वार्ड में कई केंद्र सृजित हों तो केंद्रों को प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय के वरीयता क्रम में रखा जाएगा। समायोजन, यदि किसी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका की शादी के पश्चात उसकी ससुराल के ग्राम सभा, न्याय पंचायत, वार्ड, शहरी क्षेत्रों में के अंतर्गत आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका का पद रिक्त है तो उसे भी उक्त के सापेक्ष समायोजित किया जाएगा। यदि कोई दो आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका परस्पर समायोजित की जा सकती हों तो इस संबंध में उनका प्रार्थना पत्र प्राप्त कर जिला अधिकारी का अनुमोदन प्राप्त करते हुए समायोजित किए जाने पर विचार किया जाएगा। उक्त स्थिति में यह सुनिश्चित कर लिया जाए किसी भी दशा में आरक्षण प्रभावित न हो। एक आंगनबाड़ी केंद्र पर एक ही परिवार की दो महिलाओं की नियुक्ति आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री व सहायिका के पद पर नहीं की जा सकेगी। सेवा समाप्ति। यदि वर्तमान में कार्यरत कोई आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री व मिनी आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्त्री एवं सहायिका लाभ के पद जैसे ग्राम प्रधान, उप प्रधान, ग्राम सभा सदस्य, क्षेत्र समिति सदस्य, जिला पंचायत सदस्य, नगर पालिका सदस्य एवं सभासद, पार्षद तथा मेयर आदि पर निर्वाचित हो जाती है तो उसकी उक्त मानदेय सेवा निर्वाचित घोषित होने के बाद तथा शपथ लेने की तिथि से स्वतः समाप्त हो जाएगी। इसके लिए अलग से नोटिस दिए जाने की बाध्यता आवश्यकता नहीं होगी। यदि कोई आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका चयन के बाद मूल निवास से संबंधित अपना गाँव छोड़ देती है या किसी अन्य गाँव में निवास करने लगती है या शादी होने की स्थिति में अन्यत्र रहने लगती है तो ऐसी परिस्थितियों में मानदेय सेवा तत्काल प्रभाव से समाप्त कर दी जाएगी। निदेशक बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका के पदों पर चयन हेतु जनपदवार रिक्तियों की सूचना जनपदों को प्रेषित की जाएँगी। कृपया इस शासनादेश का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित कराया जाए तथा इस शासनादेश के निर्गत होने के पश्चात यदि पूर्व में कोई चयन की कार्यवाही जनपद में आरंभ की गई हो तो उसे निरस्त कर दिया जाए। समस्त जिला अधिकारीगण से अपेक्षा की जाती है कि वे अपने कुशल नेतृत्व एवं प्रभावी नियंत्रण में उक्त कार्यवाही को पूर्ण उत्तरदायित्व के साथ संपादित कराएँगे। भवदीय एस राधा चौहान, अपर मुख्य सचिव।
तो दोस्तों, आपने देखा कि पूरा का पूरा नियम अब बदल चुका है। आने वाले समय में वैकेंसी ऑनलाइन आनी है। ऑनलाइन आवेदन का प्रारूप आप देख सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन के लिए सॉफ्टवेयर विकसित करने हेतु आवेदन पत्र का प्रारूप दोस्तों यही रहेगा। आवेदिका नवीनतम स्वहस्ताक्षरित फोटो चस्पा करें। पद का नाम आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री मिनी सहायिका, रिक्त केंद्र का नाम, ग्राम सभा वार्ड का नाम, माता का नाम, विधवा तलाकशुदा प्रत्यक्ता प्रमाण पत्र जारी का कर्ता का पदनाम, विकलांगता प्रमाण पत्र जारी कर्ता का पदनाम, क्रमांक, दिनांक, प्रतिशत। यदि आवेदिका सहायिका के पद पर कार्यरत है तो उसका विवरण, योगदान, दिनांक, अस्थायी पता, निवास प्रमाण पत्र जारी कर्ता का पदनाम, क्रमांक, दिनांक, जाति प्रमाण पत्र जारी कर्ता पदनाम, आय प्रमाण पत्र का भी दोस्तों यहाँ मेंशन है, जन्म तिथि, आधार नंबर और ये जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है कक्ष, और यहाँ पे जनवरी 2021 को आयु मांग रहे हैं, यानी इक्कीस साल होना चाहिए कम से कम। कक्षा पाँच, कक्षा आठ, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट तक का फोकस मेन रहेगा। ग्रेजुएशन तक का भी यहाँ कवर किया गया है। तो आप देख सकते हैं कोई फर्जी डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं लगाना है यहाँ, नहीं तो अभ्यर्थन दोस्तों निरस्त हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन भी ले रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.